हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका कैरियर विल स्टडी में। तो जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि इस वीडियो में मैं सेकंड चैप्टर के कुछ क्वेश्चन हैं सुपर टेट के, वो कराऊंगी। बुक है हमारे पास घटना चक्र और इस बुक का सेकंड चैप्टर सेकंड चैप्टर है हमारा इस बुक का स्थानीय मान, जातीय मान, भिन्न एवं दशमलव, इसके बारे में। तो इसकी अभ्यास है हमारे पास, अभ्यास प्रश्न उन्हें कराऊंगी मैं आपको। अभ्यास प्रश्न है हमारे पास इसमें तेरह, ठीक है, तेरह प्रश्न है। तो तेरह प्रश्नों का सॉल्यूशन कराऊंगी। ये बुक है घटना चक्र की और सुपर टेट के लिए है ये, ठीक। तो हम क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। देखो, तो हमारे पास पहला प्रश्न है थ्री सिक्स नाइन के आधे का दो बटे तीन किसके बराबर है, ठीक। तो इसे हम कैसे हल करेंगे, देखो सबसे पहले हम लिखेंगे ये संख्या थ्री सिक्स नाइन, फिर उसने क्या बोला है थ्री सिक्स नाइन के आधे का, इसका आधा क्या होगा, किसी भी संख्या का आधा करने के लिए हम उसमें एक बटे दो का गुणा कर देंगे, ठीक, तो उसका आधा हो जाएगा। तो इसका आधा क्या होगा, एक बटे दो से गुणा कर दिया। उसके बाद थ्री सिक्स नाइन के आधे का दो बटे तीन यानी कि आधा हो गया, फिर इसी संख्या का दो बटे तीन, ठीक, इसी संख्या का दो बटे तीन, तो कितना होगा, अब हम इसे हल कर लेंगे। दो से दो कैंसिल और तीन से तीन एकम तीन, तीन दूनी छः और तीन तिया नौ, यानी कि एक सौ तेईस। तो हमारा उत्तर आ गया एक सौ तेईस। तो क्वेश्चन नंबर वन हल हो चुका है। उसके बाद है हमारे पास अगला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारे पास जीरो पॉइंट चौबीस को सबसे छोटी भिन्न में बदल कर लिखेंगे। तो ऐसे क्वेश्चन हम कैसे करेंगे, देखो सबसे पहले हम ये संख्या उतारेंगे जीरो पॉइंट चौबीस। अब इसे हम सबसे छोटी भिन्न में बदलेंगे कैसे, पॉइंट हटाने के लिए हम क्या करेंगे, नीचे एक और पॉइंट के बाद कितनी संख्याएं हैं, दो संख्याएं, तो दो जीरो बढ़ाएंगे। अब अब हमारा क्या हो गया ये चौबीस बट्टे में सौ, ऐसे हम इसे लिख सकते हैं। अब अब हम इसे काट लेंगे, कितनी बार कटेगा ये, छः से चार बार, छः चौका चौबीस, और ये पच्चीस से चार बार, पच्चीस चौका सौ, यानी कि छः बट्टे में पच्चीस हमारा आंसर आ गया, छः बट्टे में पच्चीस। तो सेकंड क्वेश्चन हो चुका है। उसके बाद हमारे पास है अगला क्वेश्चन, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है हमारे पास दस पॉइंट जीरो थ्री सिक्स के ऊपर बार का साधारण भिन्न रूप है, इसे कैसे हल करेंगे हम, देखो सबसे पहले हम इस संख्या को दो संख्याओं में तोड़ लेंगे, यानी कि दस पॉइंट ज़ीरो थ्री सिक्स के ऊपर जो बार है इस संख्या को दो में कैसे तोड़ेंगे, पॉइंट वाली संख्याएं अलग और बिना पॉइंट की अलग। जैसे कि ये दस है, दस प्लस उसके बाद जीरो पॉइंट ये पॉइंट ज़ीरो थ्री सिक्स और यहाँ पे बार ऐसे लिख लेंगे हम इसे। उसके बाद जो ये दस है इसे हम यहीं रहने देंगे और इस संख्या को सॉल्व करेंगे, ठीक। इसे कैसे सॉल्व करेंगे? आ, ये बार वाली संख्याएँ आपने पढ़ी होंगी आ, कि जिस संख्या के ऊपर बार है, ठीक है। सबसे पहले इस संख्या को हम अलग सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पे देखो पॉइंट ज़ीरो थ्री सिक्स के ऊपर बार है, ठीक है। इसे अलग से सॉल्व करेंगे कैसे, तो हम पहले ये संख्या लिखेंगे पूरी ज़ीरो थ्री सिक्स। अब नीचे हम क्या लिख, यहाँ माइनस करेंगे हम आ, जिस जितनी संख्याओं के ऊपर बार नहीं है वो संख्याएँ हम माइनस करेंगे। तो छः के ऊपर बार है, इसे तो माइनस नहीं करेंगे। किसके ऊपर बार नहीं है? तीन के ऊपर, यानी कि जीरो तीन के ऊपर बार नहीं है तो जीरो तीन यहाँ पे लिखेंगे। और बट्टे में हम जितनी संख्याओं के ऊपर बार है उतने हम नीचे नौ लिखते हैं, ठीक। और जितनी संख्याओं के ऊपर बार नहीं है उतने नौ के आगे जीरो लिखते हैं, ठीक। तो हो गया हल। अब देखो ये जीरो आगे लगाओ या ना लगाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो हटा देंगे हम। तो यहाँ पे हमारा छत्तीस माइनस, ये भी आगे से जीरो हटा देंगे, छत्तीस माइनस तीन बट्टे में नौ से, यानी कि छत्तीस से तीन गए तो तैंतीस बट्टे में नौ से। अब अब हम इसे काट लेंगे। आ, कितने से कटेंगे ये? ग्यारह तिया तैंतीस और तीन सौ तिया नौ सौ, ठीक, ग्यारह बटे तीन सौ। तो यहाँ लिख लेंगे हम ग्यारह बटे तीन सौ, ठीक। इतनी संख्या का हल तो आ गया ये, और हमारे पास और क्या बचा है? दस। दस हम इसके आगे लिख देंगे, यानी कि हमारा आंसर आ गया दस सही ग्यारह बटे तीन सौ, ठीक। इस तरह हो गया हल। देखो एक बार फिर से बता देती हूँ कि सबसे पहले हम इन इस संख्या को तोड़ लेंगे दो संख्याओं में, यानी कि दशमलव से आगे वाली संख्या अलग और पीछे वाली संख्या अलग। तो दशमलव से आगे क्या है? दस, और पीछे क्या है? जीरो थ्री सिक्स, ये हमने ऐसे लिख ली। अब उसके बाद दस को हम लास्ट में ही जोड़ेंगे। अब दस का यहाँ यहाँ कुछ भी नहीं करेंगे, इस संख्या को सॉल्व करेंगे। अब हम देखो इसे कैसे हल करेंगे, जितनी भी संख्या है हम पूरी संख्या लिखेंगे और उसमें से माइनस करेंगे जितनी संख्या के ऊपर बार नहीं है। तो जिसके ऊपर बार है वो हम नहीं माइनस करेंगे, जिसके ऊपर बार नहीं है वो माइनस करेंगे। तो किसके ऊपर बार नहीं है? जीरो थ्री के ऊपर बार नहीं है, तो यहाँ थ्री माइनस किया और नीचे जित जिसके ऊपर बार है नीचे उतनी नौ लिखेंगे और जिसके ऊपर बार नहीं है उतनी जीरो लिखेंगे। तो छः के ऊपर बार है, एक संख्या के ऊपर बार है तो एक नौ, और कि, कितनी संख्याओं के ऊपर बार नहीं है? एक और दो, दो संख्याओं के ऊपर बार नहीं है तो दो जीरो, ठीक है। अब छत्तीस से तीन गए तो तैंतीस, तैंतीस बटा में नौ सौ, ग्यारह तिया तैंतीस और तीन सौ तिया नौ सौ, तो ग्यारह बटे तीन सौ यहाँ पे आ गया और दस हम ऐसे के ऐसे ही इसके आगे रख देंगे। तो हमारा हो गया सवाल तीसरा। उसके बाद है हमारे पास अगला क्वेश्चन।
देखो, अगला क्वेश्चन है हमारे पास, यदि किसी भिन्न का अंश बारह परसेंट बढ़ा दिया जाए एवं हर दो परसेंट घटा दिया जाए तो भिन्न का मान छः बटे सात हो जाता है, मूल भिन्न है। ठीक, तो ये कैसे हल करेंगे हम इस तरह के क्वेश्चन। देखो, कोई भी अंश और हर में कोई भी भिन्न है, भिन्न हम लिखेंगे एक्स अपॉन वाई, इस तरह लिखेंगे। अब आगे कैसे हल करेंगे, इसमें बोला है कि जो अंश है वो बारह परसेंट बढ़ा दिया जाए। ठीक, अगर किसी भी संख्या को बढ़ाने की बात होती है, ठीक, तो जैसे बारह परसेंट बढ़ाया, बढ़ाने की बात होती है तो हम हंड्रेड में प्लस करते हैं। कितनी बढ़ाई है ये, बारह परसेंट बढ़ाई है, यानी कि हंड्रेड में बारह बढ़ाएंगे तो कितने हो गए, एक सौ बारह। ये कितनी बढ़ा दी, एक सौ बारह, और परसेंट के लिए नीचे सौ, ठीक, ये गुणा, ठीक। अब और घटाई कितनी है, दो परसेंट घटा दिया, क्या, हर हर दो परसेंट घटा दिया जाए तो हर क्या है, वाई, और ये दो परसेंट घटाएंगे। अगर जोड़ने की बात होती है तो हम हंड्रेड में प्लस करेंगे और घटाने की बात होती है तो भी हम हंड्रेड में ही माइनस करेंगे। तो दो परसेंट हंड्रेड से घटाएंगे तो कितने हुए, नाइन्टी एट, यानी कि नाइन्टी एट बाई हंड्रेड। ठीक, अब उसके आगे क्या हो जाता है, छः बट्टे सात, यानी कि अगर हम किसी संख्या के अंश में बारह परसेंट जोड़ते हैं और दो परसेंट घटाते हैं तो संख्या का मान छः बटे सात हो जाता है। अब इसे हम हल करेंगे। देखो, इसे ऐसे लिखेंगे, x गुणा एक सौ बारह बट्टे में सौ और y गुणा नाइन्टी एट बट्टे में सौ बराबर छः बटे सात। सौ से सौ कैंसिल। अब यहाँ पे करेंगे x गुणा एक सौ बारह बट्टे में y गुणा अट्ठानवे बराबर छः बट्टे सात। तो हम इसे काट लेंगे, ये कितने से कटेगा, ये चौदह से, चौदह से, ये भी चौदह से कट जाएगा और ये भी चौदह से कट जाएगा। चौदह सत्ते अट्ठानवे और चौदह अट्ठा एक सौ बारह, यानी कि x गुणा आठ और y गुणा सात बराबर छः बट्टे सात। अब हम x upon में y लिखेंगे बराबर छः बट्टे सात, ये सात ऊपर चला जाएगा और ये आठ है जो ये नीचे आ जाएगा, सात से सात कैंसिल। अब ये तीन दूनी छः और चार दूनी आठ, यानी कि तीन बट्टे चार आंसर आ गया हमारा। ठीक, समझ में आ गया ये क्वेश्चन आपको। देखो एक बार फिर से बता देती हूँ कि किसी भी संख्या के अंश में हमने बारह परसेंट जोड़ा यानी एक सौ बारह बट्टे सौ करेंगे और दो परसेंट हर में घटाया तो अट्ठानवे बट्टे सौ, उसके बाद हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल और ये x into दो एक सौ बारह और y into अट्ठानवे लिखेंगे बराबर छः बट्टे सात। आठ से ये एक सौ बारह कैंसिल हो गया चौदह बार और सात से ये चौदह बार नाइन्टी एट कैंसिल हो गया। उसके बाद x गुणा आठ ऊपर बचा और y गुणा सात नीचे बचा बराबर छः बट्टे सात। X upon में y लिखेंगे यहाँ और ये एट अपॉन सेवन है जो ये उधर ले जाएंगे, अगर हम इन्हें उधर ले जाएंगे तो संख्या उल्टी हो जाएगी, यानी कि नीचे वाली संख्या ऊपर और ऊपर वाली संख्या नीचे पहुंच जाएगी। इसी तरह हम सात से सात काट देंगे और तीन दूनी छः और चार दूनी आठ, यानी कि आंसर आ गया हमारा तीन बटे चार। अब करते हैं हम अगला क्वेश्चन। तो हमारे पास अगला क्वेश्चन है फिफ्थ। फिफ्थ क्वेश्चन में क्या है, एक भिन्न का हर उसके अंश से तीन अधिक है। यदि अंश में सात की वृद्धि कर दी जाए और हर में दो की कमी कर दी जाए तो परिणाम में दो प्राप्त हो जाता है। तदनुसार उस भिन्न के अंश तथा हर दोनों का योग ज्ञात, योग कितना है। ठीक है, सबसे पहले हम भिन्न लिखेंगे x upon में y, ये अंश और हर वाली। अब उसके बाद क्या कह रहा है वो, उसके अंश में तीन, एक भिन्न का हर है, जो जो हर है यानी कि जो y है वो उसके अंश से तीन अधिक है। जो y है वो तीन अधिक है, किससे, अंश से, यानी कि अंश कितना है हमारा x है, तो हर कितना होगा हमारा तीन अधिक, यानी कि x plus तीन। उसके बाद यदि अंश में सात की वृद्धि कर दी जाए, अंश में अगर हम सात की वृद्धि कर दें और हर में दो की कमी कर दी जाए, हर में दो की कमी कर दें, दो घटा दिए, उसके बाद तो परिणाम में दो प्राप्त हो जाता है, यानी कि तो हमारा जो परिणाम निकल के आएगा वो तो हमें दो मिलेगा। तदनुसार उस भिन्न के अंश तथा हर दोनों का योग कितना है। ठीक है, सबसे पहले हम अंश और हर निकालेंगे, उसके बाद उन दोनों का योग करेंगे। तो देखो x plus seven बटे में x, तीन में से दो गए तो एक, x plus one. ठीक है, यहाँ पे दो है और नीचे हम एक लिख लेंगे। अब हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक का मल्टीप्लाई इससे x plus seven ऐसे के ऐसे ही लिखेंगे बराबर दो का मल्टीप्लाई इससे, यानी कि टू एक्स प्लस टू, यानी कि दो दूनी टू का एक्स से टू एक्स और टू का वन से तो टू। ठीक, उसके बाद x plus two x बराबर ये टू यहाँ पे और ये सेवन इधर आ जाएगा माइनस का। ठीक, उसके बाद हम यहाँ लिखेंगे x और टू एक्स कितने हुए, थ्री एक्स बराबर x और टू एक्स थ्री एक्स होंगे। नहीं नहीं देखो ये टू एक्स इधर आएगा तो ये माइनस में हो जाएगा, माइनस का टू एक्स। अब उसके बाद करेंगे हम टू एक्स से एक्स जाएगा तो माइनस का एक्स बचेगा, माइनस का एक्स, और सात में से दो गए तो माइनस के पाँच, या माइनस से माइनस कैंसिल, यानी एक्स की वैल्यू आ गई हमारी पाँच। ये किसकी वैल्यू है, एक्स की। ठीक, तो हमारा आ, वो कितना था, अंश कितना था हमारा एक्स था, और हर कितना था हमारा x plus three था, तो हमारा अंश और हर कैसे निकलेगा? देखो हमारा जो अंश था वो था x और हर था x plus तीन, तो x की वैल्यू कितनी है पाँच और हर की वैल्यू पाँच प्लस तीन यानी कि पाँच बटे आठ है। अंश है हमारा पाँच और हर है हमारा आठ। हमें निकालना क्या है, दोनों का योग निकालना है अंश और हर का, तो फाइव प्लस एट कितने हो गए थर्टीन। ठीक है, आंसर आ गया हमारा तेरह। तो मैंने आपको अपनी इस वीडियो में पांच क्वेश्चन करा दिए हैं। इस एक्सरसाइज में टोटल क्वेश्चन है तेरह। आगे के क्वेश्चन कराऊंगी मैं अगली वीडियो में। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह सुपर टेट की मैथ की वीडियोस देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।